प्यारे बच्चियों, साथ सिरीय काल अज बेटा आपा लेख रचना दे वेच मेरा स्कूल लेख बारेगाल करांगे अपने पंजाबी दे पेपर दे वेच लेख रचना एक महत तवपूर्ण विशा हुंदा बेटा जिस दे काफी जादा नंबर प्रिख्या दे वेच रखे हुंदे है पर बहुती बार वद्यार्थियां नू एहे एक खुशक जा विशा लगदा है ते वो एदे वल बहुता त्यान ने दिन दे जद के लेख रचना छूटियां जमातां दे वेच ही तो अनू शुरू करवा दित्ती जन्दी है प्राइमरी स्कूल तो ही तुसी लेख रचना करनी सिख जनने हूं ओथे अदे आपक्तों नू सौखा समझाण दे लेई कई वार नंबराँ दे वेच तो अनू लेख रचना करनी शुरू करवा दे है एक दो तेन नंबर पाके तुसी पहला पांच सत्रा फिर दास सत्रा याद कर दे हूं उस्तों बाद असी पैरयां दे विच यही लेख है जड़ा ओहो याद करना शुरू कर दिने है तब पहली कलता ही है कि सन्नो लेख रचना दे विच उसे तरह दिलचस्पी लेनी चाहिए दिया है जिमें असी दूसरे जड़े है अपने टापे को पढ़ दे हैं पाठ पुस्तकां दे विच कहाणियां जा कवितामा जा व्याकरन दे विच मोहावरे क्योंकि जिस चीज बारे असी अपने माम दे विच उन्हों ओखा मन लेनने है उखी तार ना मना लेनने है फिर बाठ दे विच सन्हों मेशा ओखाई लगदा रहन दे ता ए कोई ओखी चीज ने है बहुत सौक है लेख रिचना करना बस ओदे लेई सन्हों अपना माने जड़ा ओखो त्यार कर लेना चाहिए ता लेख रिचना करन दे लेई कुश्क गल्ला जे तुसी त्यान दे व उन्हों कोई भी लेख लिखना ओखा ने लगना जिमें लेख है जड़ा ओँ शुरू दे विच्ची बहुत परबाव शाली होना चाहिए तुसी लिखों ता इनिया बदिया अगल्ला लिखों का पेपर चेक करन वाड़ा हुं दे जड़ा उन्हों सारे दा सारा लेख अंधे नाल पढ़ना पवे जा उन्हों एहे पहले ही पता लागे जे के बच्चा है जड़ा उन्हों बहुत जानकारी है शुरू दे विच्च तुसी ओदे उट्टे प्रबाव पाले हा बहुत चंगा जड़ा उस तो बाद बड़ा हिस्सा हुं दे लेख दा उसनो उसी ल लेख दा ताड के दिनने है लेख दा ताड जा लेख दा मद एदे विच आपां खुल के अपने विचार पेश करने हुं दे है जो भी सड़े मन दे विच विचार है जेस विशेते असी लेख लिखने है ओस दे बारे सारे अपने मन दे विचार असी इस दे विच परगट क पर सड़े विचार है जड़े ओ खास तर्तीब दे विच होने चाहिए यह नहीं कि असी एक गल शुरू किती हो दे बारे एक पॉइंट लेखता फिर अगली सतर असी किसे होर गल बारे लेखती इस तरह नहीं पहला दमाग दे विच सोचने तर्तीब बनाणी है अपने विचा काराणदी ते फेर उस्तर तीब नुँ लेख दे विच पेश कर दे नहीं है जड़ा अँखीर लापा अग होंदै उस देविच असी आपने वलों संखेप टिपनी देंडी होंदी वोपर असी सारा लेख है जड़ा वो ब्यान करता ता अखीर दे विच असी आपने वलों स तक किसे भी विश्य बारे असी वदिया सारताई लेख साकदे हैं जेकर सडी जानकारी किसे भी चीज बारे वदिया हुवे तब वदिया जानकारी प्रापत के में किती जा सकदी है असी अखबारां पढ़िये सड़े स्कूल दी लाइब्रेरी विचो लया के वद तो वद कताबां पढ़िये ते टीवी जदों देखिये ओदे ते कोशिश करिये के असी विद्यक प्रोग्राम वद तो वद देखिये इस दे नाल बिटा सड़ी पाश है जड़ी ओहो बहुत सपश्ट ते परबाव शली बन जन दी है असी अपने विचारा राही पाशा राही दूसरे ते बहुत वदिया परबाव पा सकदे है यहे किसे भी लेख रचना दे लेई एक मुडली शर्त हुन दी है ते सड़ी जड़ी शबदाव ली है लेख दे विचो सोखी होनी चाही दिया है पहते ओखे शबदान दी असी वर्तो नहीं करनी ताई सड़ी पाश है जड़ी ओ सरलते स्पश्ट रहोगी बाकि असी कदे वी जड़ा लेख है उसनों सतरा दे विच ने लिखना एक दो तिन पॉइंट बणा के कदे नहीं लिखना ताई सी हाई स्कोल दे विच हमेशा पैरे यां दे विच ही लेख लेख दें जड़ों सड़ा एक विचार खातम हो जानदा है असी उत्थे एक पैरा खातम कर दिनने हैं ते दूसरा विचार दूसरे नमे पैरे तुशुरू कर दें तपैरा बनोन लगे विए सित्यान रखनें के थोड़ी जेही कापी दे विचासी सतर शाड़के विचकारों पैरा शुरू करिये ते हर एक पैरा उन्नीक सतर जडियों खाली शड के ही बनाया जावे ताओ दे नाड देखन वाडे ते पढ़न वाडे ते बहुत ही वधिया परबाव पैंद है वाड जडियो हो अपने छोटे छोटे होने चाही दे छोटे वाग काँ विच लेखिया होया लेख बहुत परबाव शाली बनाद है यदे विच्च 웃टे ही अखान मोहाव रे जान कोई गीत कवितालियां छुटियां छुटियां तोकां जानके से महानव्यक्ति दे विचार ये सारे पेश कर सकदे हैं इस दे नाल लेख रचना दा महत्तव बहुत ही वद जंद है ता शब्द जोड़ां वाल साननू लेख रचना समे खास्ते आन देना चाहिए है शब्द जोड़ां दे गलतियां जड़ियां और नहीं होनियां चाहिए दिया ता यही गल्तियां सुधा रन देले सब तो वधिया तरीकाई है कि हफते दे विच का टोकाट एक बार असी लेख रचना जुरूर करके देखिए आप दे वल्लों का पी ते तेन चार सफे जड़े हो अपने विचारां दे जुरूर लिखिए ता होड़ी होड़ी चदोसिय अब्यास कर दे जामांगे ता यही शब्द जोड़ानियां गल्तियां साडियां कट दियां जानेंगी हैं क्योंके गल्त लिख तैजड़ी उसनों कोई पसंद नहीं कर दा लेख लिख दे समय बिटा विश्राम चिन्ना दा वी त्यान रखनें कई बार असी इननों बहुता महत्तव नहीं दिन दे जिथे कॉमा लोने आसी कॉमा नहीं लोन दे जिथे विचार खतम हो गया आसी डंडी नहीं लोन दे ता एस दे नाड साड़ी अगड़ दुगडी सिक्षियत दा दूसरे ते परबाव पहन दे ता सही परबाव पॉन दे ले विश्राम चिन्ना दी वर्तों है जड़ी ओ जुरूर करनी चाहिदी है जैसी इनना दी सही वर्तों नहीं कर दे ता गल बात दे अर्थां दे विच बहुत बदलाव आ जन्द है बहुत सरा फर्क पे जन्द है उस तो बाद बेटा लेख है जड़ा ओहो तुसी ये जरूर देखने प्रिख्या दे विच क्यों किन्ने नंबर दे उस नंबर दे अर्थे ही इसी लेख दी लंबाई ये जड़ी योहो निश्चित कर दे है जे पंज नंबर दे लेख पुच्छा जन्द है ता असी लेख दा कार थोड़ा जा छोटा रखांगे 10 नंबर दा पुछ़ा जान दाय त वड़ा 15 नंबर दा पुछ़ा जान दाय त ओसतो भी वड़ा त नंबरां दे आरते ही इसी लेख दी लंबाई यजड़ी उहो निस्चित कर देया इस तो इलावा कई बार उते शब्दां दी गिनती भी देती हूं दिए कि लेख लिखो पर उस दे शब्दे जड़े हो इनने ही होने चाहिदे है 200-200 तक ता असी उननेक शब्दे जड़े उहो ही लिखने हैं बहुता ज़्यादा विस्थार जां बहुती संखेप ता जड़ी उहो चंगी ने ता जिनना थोड़े तो पूछ याद जान दै तुसी उनना ही लिखो बे मतलब दियां गल्ले जड़ियां उनना तो प्रहेज करना चाहिदे ता लेख है बिटा उननु एहे ने कि तुसी लेख नू याद करना शुरू कर दो रट्टे मारने शुरू कर दो लेख है जड़ा उहों सी रटे नी मारने इस तरह नाल याद नी करना जे किसे विशे बारे साड़े मांदे वेच सपष्टता है सनो दे बारे ज्यान है ता सनो रटे मारन दी लोडनी पेंदी सिर्फ उसी अपने विचारानों एक तर्तीब देनी है तो उस तर्तीब दे रही है यसी बहुत वदिया लेख है जड़ा उहों लेख सकते है ता यही लेख है बिटे जड़े उहों किसे तरान दी यात्रा बारे जहां किसे व्यक्ती दे उत्ते किसे गुरू दे उत्ते हो सकते है जान इहे किसे कविचार दे उत्ते हो सकदे है, जान किसे दृष्टे हो सकदे है, तो लेख है जड़ी हो बहुत तरांदे हुं दे है, तुसी कोशिशे करो कि इस तरांदे जड़ी वड़ डेप्रेशन हुं दे है, उनुँ पेपर दे विच अखीरते करो, क्योंकि अखीरते जिदो असी इस तरह दावर डाप्रेशन है जड़ा उखो हाल कर दे हैं तस अनू समा खतम होन दी चिंता नहीं रेंदी असी अपने हिसाब दे नाड इसनू हाल कर सक दे हैं कोशिश करो के लेख दे समय बहुती कटावड़ी ना होवे क्योंके फिर लेख तैजड़ी उखो जे समा होवे ता लेख लिखन तो बाद एक वार उसनू पड़ जरूर लेना जाईद है ओदे नाड असी अपनियां बहुतीयां गलतियां आप ही ठीक कर लेने हैं ता जे असी बेटा इनना गल्ला दा त्यान राख के कोई भी लेख पेपर दे विच लिखिये ता साड़ा लेख बहुती परबाव शाली होवेगा तेसा नोदे विच्चों बहुत सोणे नंबर मिल नंगे बच्यों असी मेरा स्कूल लेख पड़न तो पहला अपने मन दे विच आपो अपने स्कूल दी कल्पना करांगे साड़ा सारे अंदा स्कूल एक दूसरे दिनाड मिलदा होया भी थोड़ा बहुत बखर है जा कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत बखरा हुंदा होया भी एक दूसरे दिनाड समानता रखते हैं ता असी एथे मेरा स्कूल लेख परेगल कर दया, पेंड शेर हर थां दे छोटे वड़े स्कूल दे विच पढ़ दे, बच्चियान उत्यान विच राखके एहे लेख त्यार करांगे, तब अच्चों असी अपने स्कूल दे विच की कुछ देख दे हैं, सब तो पहला साड़े स्कूल दी स्थिती है के साड़ा स्कूल केडे पेंड शेर दे विच थेता है, साड़े स्कूल दी इमारत के उजेही है, साड़े स्कूल दे विच किन्ने कमरे है, किन्यां जमाताने, जमात्तां दे कमरें तो इलावा होर केड़े केड़े कमरें ने जमें मुख़द्या पकदा कमरा, कम्प्यूटर लैब, विग्यानिक प्रियोग शाला आरोटी कमरा, मैथ कॉर्नर, ड्राइंग जां आर्ट एंड क्राफ्ट ता कमरा स्कूल दी लाइब्रेडी, साड़ा रसुईकर, इही साड़ी इमारत दे विच स्थित कमरें जिते जाके असी अपो अपने विशेदा ज्यान प्रापत कर दे हैं, ते रसुईकर दे अग्ये बने वरांडे दे विच, जांवड़े हॉल दे विच असी दपैर वेले मिड़े मील खानने हैं, ता इही लगपग हर स्कूल दे संजे कमरें हम दे हैं, इनना तो इलावा होर साड़े स्कूल दे विच की को जै, खेड़ दे मैदान ने खुले, जां साड़े स्कूल दे विच काल लग्या होया है, सोनी फुल वाडी बनी है, सोने फुल है, हर्याली है, इस तो इलावा स्कूल दे विच पढ़न वाडे बच्चे, ते पढ़ाण अध्यापक ने इन्ना दी गिन्ती छोटे वड़े स्कूल दे अधारते काटजां बद्ध हो सक दिये ते सब तो महत्तव पूर्ण अध्यापका अतिविद्यार्थियां द्वारा रख्या जान वड़ा अनुशाशन है तब च्यों जे असी इस तरह नाड एक बार अपने मांदे नाड सारी स्कूल दिसायर कर लई तब फिर मेरा स्कूल लेख लिखना साडेले कोई मुश्कल गळ नहीं असी अपने आप ही अपनी कल्पना दे सहारे ते अपने स्कूल बारे जानकारी रख दे होए मेरा स्कूल लेख लिख सक दे हैं। तो जदो असी मेरा स्कूल लेख बारे गल कर दे हैं, तो सब तो पहला असी एस स्कूल दी इमारत बारे गल करांगे। मेरा स्कूल मैं सरकारी हाई स्कूल गिदड जिला पठिंडा विखे पढ़दा हां। एहे पिंड तो बाहर खुली थांते बणया है। मेरा स्कूल इलाके दा मिशूर स्कूल है। स्कूल दी इमारत बौत बड़ी है। इस विच दस कमरेहन ते एक बड़ा हाल है। ता बच्यों एह असी अपने स्कूल दा नां जा जेडे पिंड दे विच स्कूल स्थेत है। जा जिन्ने इस दे विच कमरे है एहे असी आपो अपना लिखांगे। इहे सारे बच्यां दा सांजा नहीं हो सकदा। ता इस तो इलावा स्कूल दे विच जमातां दे कमरेहन तो इलावा होर कमरे। उनना बरे असी अगे इस लेख दे विच वर्नन करांगे। इनना बरे लिख दयां असी दसांगे कि इस विच एक विज्ञान दी प्रियोग शाला ते एक वड़ी लाइब्रिरी है। मेरे स्कूल विच एक कम्प्यूटर लैब्र वी है जिस विच पौँ सारे कम्प्यूटर लगे हन ते एक वड़ा प्रोजेक्टर लगा है। स्कूल विच गणित विज्ञान ते समाजिक विज्ञान विशे दे पारक बने हन, स्कूल विच फुला नाड हरा पर्या एक बगीचा भी है। तब च्यू एहे वी हर स्कूल दियां सांजियां गल्ला ने, सारे स्कूला दे विच ही विज्ञान दी प्रियोग शाला, लाइब्रेली, कम्प्यूटर लैब, प्रोजेक्टर ते हरे परे मैदान ने बगीचे ने। स्कूला दे विच गिनेत्व ग्यान समाजिक सिख्या दे पारक भी बणे ने, कोज स्कूला दे विच एहे कॉर्नर बणाए होए ने, ते कई स्कूला दे विच अलग कम्रे भी बणाए होए ने, जिते जाके विद्यार्थी अपनी जानकारी प्रापत कर दे है। ता इस्तो लावा बच्यों और स्कूल लांदे विच की को जय आओ अग्ये जानिए मेरे स्कूल दी इमारत नमी है जिस विच कमरे खुले ते हवादार हन कमरें ते वरांडें विच वक्वक विश्यां दा बाला वर्क हर किसे नू अपने वल खिचदा है मेरे स्कूल विच खेडण लई खुले यते पदरे खेड़ दे मैदान हन ता बच्यों लगपग हर स्कूल दे विच वोन बाला वर्क करवाया होय है वरांडें दे विच सूने रंगदार चितरकारी है जड़ी वक्वक विश्यां बारे विद्यार्थियानों जानकारी दिन दिये इसतो इलावा स्कूल दे विच खेडण लई खुले सोने मैदान बणे होय है इसतो इलावा तुसी आपने वल्लों कोई होर गल भी लेख सक देऊं जो तो आ नू अपने स्कूल दे विच दिखाई दिन दिये जिड़ी कोई वक्री भी हो सकती है ता इस्तों इलावा होर स्कूल दे विच की को जय आओ अग्ये जानिये स्कूल विच बच्चियां दे खान लेई बहुत वदिया मिड़े मील बनदा है मेरी स्कूल विच तिनसु विद्यार्थी पढ़ दे हन उन्नानू पड़ाण लेई पंदरां अध्यापक हन स्कूल दे मुख अध्यापक साहेब बड़े लायक ते तजरबेकार हन स्कूल दे सब तों वड़ी वशेषता इत्थों दा अनुशाशन है तब च्यों खाणा खाण दे लेई मिड़े मील अस्योदे बारे दसने इस तो लावा स्कूल दे विच पड़न वड़े विद्यार्थी ते पड़ाण वड़े अध्यापक इन्ना दी गिंती वखोवखरी हो सकती है तुसी आपने स्कूल दे अधारते लेख सकते हैं इस तो लावा असी स्कूल दे मुख़ दे अपक बारे ते स्कूल दे अनुशाशन बारे विशेश तौर ते एस लेख दे विच जानकारी दे सकदे हैं ता इस तो लावा अग्ये असी होर अपने एस लेख दे विच की कुझ लिख सकदे हैं आओ देखिए अध्यापक अते विद्यार्थी समे सिर स्कूल पुझदे हन सारे अध्यापक पूरी मेंत नाल पड़ाओं दे हन स्कूल विच हर विशे दे निप्पुन अध्यापक हन ए उन्नादी मेंत दाही सिटा है के मेरे स्कूल दे नतीजे हर साल चंगे रहन दे हन मैंनों अपने स्कूल ते मान है मेरी अरदास है कि मेरा स्कूल दिन दुगणी रात चोगणी तरक्की करे ता बच्चेव अपने स्कूल दे अध्यापका बारे विद्यार्थियां बारे दसन तो बाद स्कूल दे अनुशाशन बारे जानकारी देन तो बाद इथे असी मेरा स्कूल लेख दा अंत कर दें ताँ असी मेरा स्कूल लेख बारे बहुत विस्थार देविच जानकारी प्रापत कर चुके हैं पर इथे एक गल होर त्यान देविच तुसी रखनी है के तो अड़ी अपनी कल्पना बहुत महत्तव रख दी है कई गल्ला अजेयां हो सकदियां जडियां बहुत ही महत्तवपूर्ण होन पर एस लेख देविच मेरे वल्लों वर्नन ना कीतियां गईयां होन हो सकद है मेरे स्कूल देविच ओ चीजा ना होन ता तुसी जेकर कोई होर जानकारी रख देऊं जडितो अडे स्कूल देविच विशेश है कोई इमारत देविच अध्यापकान दे पकतों जा ग्राउंडान देविच पावखेड दे मैदान देविच कोई होर विशेशता है ता ओहो तुसी इस लेख देविच वर्नन कर साकते हैं। क्योंके तोहाडी कल्पना ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। ओ तोहाणनू दूसरे नाड़ों वक्रा कर दियें। क्योंके बच्चेव पंजाबी साडी मातपाश हैं। साडी ले ये बहुत चंगी गल्ल है के अपनी मातपाशा देविच असी अपनी कल्पना नू ज्यादा जगा दे सकते हैं। क्योंके साडी कुड ज्यादा शब्द हुन देने। शब्द पंडार ज्यादा होन करके असी अपने विचारानू चंगी तरांदे नाड़ परगट कर सकते हैं। तां तुसी एस लेख नू होर वी वधिया बना सकते हुन जेकर तुसी अपने वल्लो एस लेख देविच होर गल्ला जडियां उन्हानू जगा देऊं। उन्हानू वी अपने वल्लो जोड के लिखुँं। क्योंके असी पहले ही गल कर चुके हैं, कि लेख वी साहक दा एक रूप है, जिसनु याद नहीं किता जा सकदा, साड़े इत जर्बयां देदा आरते, साड़े अपने अनपव देदा आरते, असी लेख दी सिर्जना कर दें, जिनना साड़ा अनपव विशाल होवेगा, साड़े कुल ज्यादा शब्द पनार होवेगा, उनना ही साड़ा लेख ज्यादा परभावशाली बनेंगा, ते जिनना ही साड़ा लेख ज्यादा परभावशाली होवेगा, प्रिख्या देवेच, ओहो पेपर चेक करन वालेते, ज़्यादा प्रबाव पावेगा, जिस दे नाढ असी प्रिख्या देविच बहुत चंगे अंक प्रापद कर सकतें। ता ज़दों वी तुसी एस लेख नू अपने प्रिख्या देविच, जा तुसी अपने काप़ी देविच लिखनें, ता तुसी ओस देविच आपने वल्लों नमिया नमिया गल्ला जिरूर लिखनें आने। त्यान इस गल्दा होवे कि जिथे विचार खातम होवे उथे पैरावे बदल्या जावे। शब्द जोड सडे सई होन असी सई विश्राम चिन्नादी वर्तों कीती होवे। ते किसे तरांदी कटावडी नांगीती होवे, साड़े शब्द जोड बिलकुल शोद्ध होन, ते विशेश तोर ते लिखाई दा त्यान रख्या जावे, सुन्दर लिखाई साड़े लेखत नू पढ़न वाडे ते बहुत ज्यादा असर पौन दी है, असल दे विच सुन्दर लखाई साड़े सक्षियत दा दरपण हों दी है, जिस्तों ए पता लागदा है कि यही व्यक्ती किस तरांदी प्रतिबादा मालक है, तब अच्चियों, असीं जेकर इना सारियां गल्लानों त्यान विच राखके लेख रचना करांगे, ता तो अड़ा लेख निश्चे ही बहुत ही वधिया लेख्या जावेगा, तब असीं आओ मेरा स्कूल लेख दी सिर्जना करिये तनवाद,